वारांसी के प्राचीन दश्में में खाट पर एक बड़ा हादिसा टल गया जानकारी के मुतावई गाट पर गंगा आर्टी चल रही थी और आर्टी खत्म ही होने वाली थी कि इसी दोरां गाट का एक हिस्सा अचानक धस गया जिससे मौके पर अफरा तफरी मच गई हाला कि आर्टी खत्म होने के बाद गाट के धसे हिस्से को खाली करा गया वहीं हादिसी की सूचरा मिलते ही मौके पर नगर निगम के टीम, पुलिस के आलादिकारी और स्थानिय विधायक और यूपी सरकार में पूर्व मंत्री रहे नील कंठ तिवारी भी मौके पर पहुंच गए इसके बाद ही नगर निगम के चीफ इंजीनियर ने विधायक के साथ मिलकर गाट के धसने वाले हिस्से का जैजा लिया बलकि धसे हुए हिस्से की तरफ लोगों के आने जाने पर पूरी तरह से रोग भी लगा दी गई दोनों अधिकारी पुलिस विभाग के लोग सभी लोग पर अधिकारी आये हुए है और इसको देखा जा रहा है क्या कारण है इसके धसने का कोई धुरगटना नहीं हुई है किसी परकार कोई फेजवल्टी नहीं है लेकिन यह घटना जैद धसा है घार तो इसको ठेक करना और कैसे हुआ क्या कारण है उस सभी चीजों को देख करके यहां परसासन के लोग लगे हैं पुलिस वाकरी लोग है अनलग वहीं गंगा आरती कराने वाली संस्था गंगोतरी सेवा समीती के सचिव दिनेश शंकर दूबे की माने तो अभी दुरगटना के पीछे की सही वजा नहीं बताई जा सकती है लेकिन एक बड़ा हादसा होने से टल जरूर गया जिस वक्त ये हादसा हुआ उस समें गाट पर काफी भीड थी लेकिन गनिमत ये रही कि इस्थिती को समें रहते संभान लिया गया नहीं तो कोई बड़ा हादसा हो सकता था और कई लोगों की जान भी जा भी सकती थी इसका उबर पर आपका क्या कुछ कहना है ज़रूर बताएं और देखते रहें ये वीके नियूज उत्तरपरदेश उत्राखंड सच का सार्थी सब्सक्राइब झाल स्ब्सक्राइब झाल झाल